Hello friend, welcome to Bhagirath gk study. इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे झारखंड के भाषा के संबंधित सभी प्रश्नों को। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल Bhagirath gk study को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए बिना किसी देरी को वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। तो आपका पहला प्रश्न है, भाषा के आधार पर झारखंड के जनजातियों को कितने वर्गों में रखा गया है? तो इसका सही उत्तर है दो। दो वर्गों में रखा गया है दोस्तों झारखंड के जनजातियों को। आपका दूसरा प्रश्न है, भाषा के आधार पर झारखंड में बोली जाने वाली भाषा वर्गों को क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर होगा दो, दोस्तों ऑस्ट्रिक और द्रविडन द्रविडन। तो इसका सही उत्तर है ए और बी दोनों। आपका तीसरा प्रश्न है, झारखंड की ऑस्ट्रिक भाषा वर्ग में आने वाली भाषा को क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों मुंडारी भाषा। चौथा प्रश्न है, मुंडा जनजाति के भाषा को क्या कहते हैं? आपका ऑप्शन है संथाली, मुंडारी, मालतो, अंगिका। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों मुंडारी। आपका पांचवा प्रश्न है, संथाली भाषा किस भाषा उपवर्ग की भाषा है? तो इसका सही उत्तर है मुंडा। आपका अगला प्रश्न है, संथाल अपनी भाषा को क्या कहते हैं? साथियों, संथाल अपनी भाषा को क्या कहते हैं? होड़ रोड, होड़ लोगों की बोली, ए एवं बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ए और बी दोनों, मतलब होड़ रोड और होड़ लोगों की बोली, ये दोनों भाषा बोलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, संथालों का सबसे बड़ा ईश्वर है, मतलब कौन है सबसे बड़ा ईश्वर संथालों में? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों सिंगबोंगा। आपका अगला प्रश्न है, जाहेर थान संथालियों का होता है, क्या होता है दोस्तों? जाहेर थान संथालियों का क्या होता है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों धर्म स्थल। जो जाहेर थान होता है संथालियों का, वह धर्म स्थल होता है। अगला प्रश्न है, संथाल समाज कितने वर्ग में विभक्त है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, चार वर्ग में विभक्त है संथाल समाज। तो आपका अगला प्रश्न है, संथाल का ग्राम देवता कौन है?
तो इसका सही उत्तर है दोस्तों जाहिर एरा, सी नंबर। आपका अगला प्रश्न है, संथाल महिलाओं को निम्न में से किस स्थान में जाना वर्जित है? माझी थान, जाहिर थान, जाहिर एरा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों माझी थान। संथाल महिलाओं को जाना वर्जित है माझी थान में, याद रखिएगा दोस्तों। तो साथियों अगर चैनल में नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें पहले। तो आपका अगला प्रश्न है, संथाली गांव का प्रधान कौन होता है? माची, हितूरी, जोगमाची, प्रमाणिक। तो इसका सटीक आंसर है माची। आपका अगला प्रश्न है, संथाली गांव का धार्मिक प्रधान कौन होता है? नायके, जायके, माझी, प्रमाणिक। तो आपका सही उत्तर है दोस्तों नायके, जो कि संथाल गांव का धार्मिक प्रधान होता है नायके। तो आपका अब अगला प्रश्न आता है मुंडा के संबंधित में, मुंडा जनजातियों में गांव का प्रधान कौन कहलाता है? मुंडा, पहान, राजा, मानकी। तो इसका सटीक और सही जवाब है दोस्तों मुंडा। मुंडा जनजातियों का गांव में जो प्रधान होता है वो मुंडा ही होता है। तो आपका अगला प्रश्न है, मुंडा janjati किस समूह से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों प्रोटो ऑस्ट्रोलॉयड। तो साथियों आपका अगला प्रश्न अब आता है, मुंडा janjati के लोग अपनी भाषा को क्या कहते हैं? होडोको, होन, होंडा, जागोर, होडो जागोर। तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों होडो जागर। मुंडा janjati के लोग अपने भाषा को होडो जागर कहते हैं। आपका अगला प्रश्न है, मुंडा janjati जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड में कौन सा स्थान रखता है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों तीसरा। तो साथियों याद रखिएगा, मुंडा janjati जनसंख्या के दृष्टि से झारखंड में तीसरा स्थान में आते हैं। तो आपका अगला प्रश्न है, मुंडा janjati के पूजा स्थल को क्या कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों सारना। तो आपका अगला प्रश्न आता है अब, मुंडा janjati के लोग अपने ग्राम देवता को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों हातू बोंगा। तो आपका अगला प्रश्न है, उरांव janjati किस समूह से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों द्रविड़ janjati से समूह से संबंधित है उरांव janjati. आपका अगला प्रश्न है, उरांव janjati की भाषा क्या कहलाती है?
तो इसका सही उत्तर है दोस्तों कुड़ुख। तो आपका अगला प्रश्न है, कुड़ुख शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? सूर्य, देवी, देवता, मनुष्य। तो इसका करेक्ट आंसर है और सटीक आंसर है दोस्तों सूर्य। याद रखिएगा, कुड़ुख शब्द का शाब्दिक अर्थ सूर्य होता है। तो आपका अगला प्रश्न है, उरांव जनजाति में कौन सा विवाह सर्वाधिक प्रचलित है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों आयोजित विवाह। यह सबसे ज़्यादा प्रचलित है साथियों उरांव जनजाति में। आपका अगला प्रश्न है, ताना भगत झारखंड के किस जनजातीय संप्रदाय से आते हैं? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों उरांव जनजाति से। तो आपका अगला प्रश्न है, धुमकुड़िया किस जनजाति की सामाजिक संस्था है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों उरांव जनजाति सामाजिक संस्था है धुमकुड़िया। तो आपके पास आता है अगला प्रश्न, उरांव जनजाति के सर्वशक्तिमान ईश्वर कौन कहलाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों धर्मेश। तो आज का अंतिम प्रश्न है, उरांव जनजाति में गांव के पुजारी को क्या कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों पहान। तो फ्रेंड, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल Bhagirath gk study को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। फिर से एक नए वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जोहार झारखंड।